खून करने की कोशिश की बस एक बार हाथ लग जाए उसकी जान ले लूँगा मैं अगर आप एक्स्ट्रीम लेवर सस्पेंस और थ्रिल को हेंडल कर सकते हैं तो मैं लाया हूँ दोज़ार चूबिस के पांच सस्पेंस थ्रिल मुवीज इन हिंडी इक साइंस फिक्षन मुवी जिसमें बहुत ज़्यादा इडवांस दुनिया दिकाए गई है एक एसी दुनिया जो साइंस में बहुत ज़्यादा तरक्रिक कर चुकी है इसकी कहानी कलकी के किरhuार के इड़ गोमती है कलकी एक सूपर हीरो है जिसके पास इंसानों के मकाबले ज्यादा शक्त दिया है मुई के वी एफेक्स और इसके तमाम वर्ल्ड बिल्डप काफी बेहतरीन था बलके आदे पूरिश से कई गोना ज्यादा था मुई की कहानी जैसे महावारत की जंग को फीचर के साथ जोड़ा गया है इसके लिए डारेक्टर और राइटर दात के हगदार है मुई की स्टार कास काफी बेहतरीन है जिसमें अमिताब बच्चन, प्रबास, दिपिका पडिकॉन और कई नाम शामिल है तो नमबर फाइफ पर है कलकी उट 7.1 IMDb रेटिंग अवेलेबर और नेट्फिक्स जो के वन टाइम वाच मुई है इसके दहाई में एक सब इंस्पेक्टर आनन नरायन और इसके टीम के प्रफेशनल कंप्लेक्सिटीज के एर्धगर गूंती है जिसे लवली मातन मर्डर केस की इंविस्टिकेशन की समदारी दी जाती है आला होकाम की तरफ से प्रेशर के बाओ जिद वो किस तरह एक लोकल क्रिस्टिन पादरी जो कि इस केस में सस्पिक्ट है उसको किस तरह अरेस्ट करते है मुई के सिकंड हाफ में दूसरे मर्डर केस की इनिस्टिकेशन को दिखाया गया है क्या सब इंस्पिक्टर इन केस इसको साल्फ करेगा ये जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा जिनके अपस में नहीं बनती है वो एक दूसरे से नफरत करते है लेकिन टेंशन तब बढ़ती है जब सी आईजे शेंकर के गर में एक डेड़ बाड़ी मिलती है और वो इस मर्डर का प्रायम सस्पिक बन जाता है यहाँ पर स्टोरी खतरनाक मोड ले लिती है और कार्तिक को इस केस का टास्क दिया जाता है तो यहाँ पर सवाल ये बनता है कि क्या मर्डर से आई जी शेंकर ने किये है या वो सिर्फ विक्टम ओफ रिवेंज बन चुका है मुई की स्ट्रिंट इसकी स्क्रेप्ट और पीजे मेनन और असिफली की बाप लेवल अक्टिंग है तो नमबर त्री पर है तलावन विच 7.2 आमडी बी रेटिंग अवेलेबल अन सोनी लेव देखना पड़ेगा ब्रह्मा यूगम विच 7.8 आमडी बी रेटिंग अवेलेबल अन सोनी लेव मा तो पुरा का पुरा कजाना चुपाओ है जल्ला कजाना काई दूतें आई नमबर वन पर जो मुवी है इसने अपने री रिलीज पर 27 क्रोर क्रास की है और आसकर डिजर्फ करते है मगर बालिवूट की चमक दमक वाले दुन्या में ऐसा मास्टर पीस चमक नहीं पाता मगर सिनमा लवर इसे खजाने को खुद कोज निकालते है तो मेल आया हूँ बालिवूट की बंजर जमीन से एक मास्टर प्लीस और फिल्म में कोई स्टार कास्ट या ऐसा चेहरा नहीं जिसको हमने शायद किसी मुवी में देखा हो अंजान चेहरों के बावजूद ये फिल्म शानदार है और सिर्फ अपनी कहानी के दम पर चली पांच कुरूर की बचार पर बनी तो मुवी का नाम है तुमबार विद 8.2 आम डिवी रिटिंग ये मुवी हमें ये सिकाती है कि इनसान अपने लालच के आउस किस हद तक जा सकता है स्टोरी के बारे में बहुत ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि फिर स्पैलर हो जाएगा और मुवी का इस इस मस्ट वाच मुवी गो एंड वाच इट